Hello guys, this is me aainali और इस चैनल पे मैं वीडियोस बनाता हूँ सेल्फ इम्प्रूवमेंट और रिलेशनशिप एडवाइस के बारे में। और आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है why people respond to no contact rule. लोग No Contact Rule पे रिस्पॉन्ड क्यों करते हैं, क्यों ये सो अमेजिंगली वर्क करता है। थ्रू आउट माय जर्नी मैंने अपनी लाइफ में ये देखा है कि नो कॉन्टैक्ट हमेशा वर्क करता है और मेरे क्लाइंट्स के लिए भी करता है। So that's why I am saying with surety. But before talking on this topic, I would say you can subscribe my channel, and अगर आपके कोई questions हैं, you can ask me on Instagram. I would love to help you guys. And so the, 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 the topic is why people respond to no contact rule. जब आप No Contact Rule पे अमल करते हैं तो लोग रिस्पॉन्ड क्यों करते हैं, why it's so important. No contact rule इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये उनके दिमाग में फियर पैदा करता है, फियर ऑफ लॉस। ठीक है, अब आप ये सोचेंगे, आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं मुझसे कि एक बंदा मुझे पहले से छोड़ने पर तैयार है तो उसको किस चीज़ का फियर? नहीं, आप समझे नहीं इस चीज़ को। जब लोग आपको ठुकराते हैं, आपको छोड़ते हैं, तो उनके दिमाग में ये होता है कि कंट्रोल अभी भी उनके हाथ में है, यानी कि वो अभी भी आपको हासिल कर सकते हैं, क्योंकि आप ज़ाहिर उनको वैलिडेशन देते हैं ब्रेकअप के वक्त, आप उनकी मिन्नतें करते हैं, आप उन्हें कहते हैं कि मत छोड़ के जाओ, बेगिंग एंड प्लीडिंग। लेकिन नो कॉन्टैक्ट इसलिए अच्छा वर्क करता है क्योंकि ये उनके दिमाग में ये डर डालता है कि क्या वो अब आपको वापस हासिल कर सकते हैं या नहीं, क्योंकि जब वो आपको छोड़ रहे होते हैं तो उनको लगता है पूरी सिचुएशन उनके कंट्रोल में है। लेकिन जब आप कोई उनको वैलिडेशन नहीं देते, फॉर एग्जांपल वो छोड़ के जा रहे हैं और आपने बोला ओके मर्जी तुम्हारी, तो पहले तो वो बोलते हैं अच्छा ठीक है, खुश हो जाते हैं। लेकिन जैसे जैसे टाइम गुजरता है उनको लगता है, वो खुद से बैठ के सवाल करते हैं कि क्या मैंने सही फैसला लिया है या नहीं लिया। और जब ये डर उनके दिमाग में पैदा होना शुरू होता है ना, तो इसके बहुत अमेजिंग रिजल्ट आते हैं। मैं अक्सर मेरे स्टूडेंट्स के ऐसे भी आते हैं रिजल्ट के one in in just a week के नेक्स्ट पर्सन मरने लग जाता है बात करने के लिए, जस्ट क्योंकि उनको रियलाइज अचानक से होता है कि यार ये तो वाकई में सीरियस हो गया और ये तो शायद अब मुझे वाकई में एक्सेप्ट नहीं करेगा दोबारा, क्या मैंने सही फैसला लिया है। और ये जब उनके दिमाग में डर पैदा होता है ना, फियर, तो वो आपके पास दौड़े दौड़े वापस आते हैं। ठीक है, सेकंड No Contact Rule इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये आपकी स्ट्रेंथ को जाहिर करता है, ये आपकी मजबूती को, इमोशनल स्टेबिलिटी को जाहिर करता है। इस दुनिया में ह्यूमंस आर इमोशनल क्रीचर, इंसान जो है वो इमोशनल क्रीचर है, वो इमोशंस पे रिस्पॉन्ड करता है, वो गानों पे बैठ कर होता है ब्रेकअप के बाद। और लेकिन अगर आप उन वन परसेंट मैन जैसे बनेंगे या उन वन परसेंट वुमेन जैसे बनेंगे जो अपने ऊपर फोकस करते हैं और रोते धोते नहीं है और इमोशनली स्ट्रांग हैं, तो लोग इस चीज़ को वैल्यू देते हैं because you are a one percent वन परसेंट पर्सन, क्योंकि ज़्यादातर लोग इस दुनिया में जो हैं वो इमोशनली वीक हैं। वो सैड स्टेटस लगाते हैं और कितने दिनों तक रोते रहते हैं और अपनी एक्स को ये बार बार बताना चाहते हैं इनडायरेक्टली कि मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ। उनको लगता है एकदम वो मेरा स्टेटस देखेगी और उसके दिल में मोहब्बत जागेगी और वो दौड़ी दौड़ी वापस आ जाएगी। नहीं, बल्कि आप उसको वैलिडेशन दे रहे हैं, आप उसको ये जाहिर करवा रहे हैं कि यस तुमने अच्छा फैसला लिया, मैं हूँ इसी काबिल, मैं रोतू धोतू हूँ, मैं मेरे अंदर कोई स्ट्रेंथ नहीं है कि मैं कोई कुछ करूँ ज़िंदगी में, मैं बस तुम्हारे बगैर बेकार हूँ। I know आपको दर्द फील होगा, I know ये सैड होता है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप कोई आपके पास कोई मैजिक बटन है जिससे आप स्विच ऑफ कर दें और आपको पेन फील ना हो या वो जो यादें जो आपके दिमाग में वो अचानक से मिट जाएं। नहीं, ऐसा नहीं होगा। लेकिन अपने आप को ये बताएं कि it's normal कि मुझे फील होगा, it's a process, और मैं इस अगर मैं इस प्रोसेस से निकलूंगा तो तभी मैं ज़िंदगी में कुछ बनूंगा, क्योंकि फिर मैं स्ट्रांग हो जाऊंगा। नेक्स्ट टाइम जब मेरे साथ ऐसा कुछ होगा तो मुझे बैक ऑफ the mind ये होगा कि मैंने एक टाइम एक एक दफ़ा ये सब चीज़ गुजार ली है तो मैं दोबारा भी गुजार सकता हूँ। ठीक है, तो जब आप स्ट्रेंथ शो करते हैं दुनिया में लोगों को, तो लोग आपको वैल्यू देते हैं, आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बन जाते हैं, आप ऑर्डिनरी नहीं रहते, क्योंकि दुनिया में ज़्यादातर लोग ऑर्डिनरी हैं, वो रिस्पॉन्सिव हैं। जब उन्हें कोई ठुकराता है तो उनकी ईगो पे लगती है और वो सैड फील करते हैं। उनकी कोई जॉब छूटती है तो वो दस दस दिन तक रोते रहते हैं कि मेरी जॉब चली गई, हालांकि दुनिया इतनी बड़ी है, कितनी जॉब्स और पड़ी हैं। सही है। आ, कोई इंसान अगर आपको छोड़ता है तो आपको लगता है इसके अलावा तो कुछ है ही नहीं, लेकिन शायद यूनिवर्स, खुदा, अल्लाह आपको कुछ बेटर चीज़ देना चाहता हो, लेकिन आप उस पीछे वाले पे रो रहे हैं। सो, इसलिए कहना चाहता हूँ कि अपने आप को स्ट्रॉन्ग शो करें, लोग आपको वैल्यू करेंगे। जब आप स्ट्रॉन्ग शो करते हैं, जब आप इमोशनली स्टेबल, ख़ास तौर specially if you are a man और आपकी गर्लफ्रेंड ने आपसे ब्रेकअप किया, तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि ज़रा भी इमोशन शो मत करना, ज़रा भी। मुझे पता है आप सोचेंगे कि यार ये तो मेरे ब्रेकअप करवाने के चक्करों पे, ये तो चाहता है कि मैं इमोशन शो ना करूं तो इस ऐसे तो मुझे वो ज़्यादा हेट करने लग जाएगी। नहीं, ऐसे वो ज़्यादा रिस्पेक्ट करेगी। इवन अगर वो वापस ना भी आई ना तो एटलीस्ट वो रिस्पेक्ट करेगी कि यार ये थोड़ा डिफरेंट था, ये बंदा, ये वैसा नहीं था दूसरों की तरह। क्योंकि उसको दिन में सौ बंदे ऐसे मिलते हैं जो रोतू धोतू होते हैं, जो चिपकते हैं उसे, जो उस पर लाइनें मारते हैं। तो आपको वो नहीं बनना, ठीक है, आपको डिफरेंट बनना है। आप डिफरेंट बनेंगे तो ज़िंदगी में कुछ हासिल करेंगे। सो, पहली चीज़ मैंने आपको बता दी फियर। सेकंड है स्ट्रेंथ। एक तो वो फियर की वजह से वापस आते हैं, दूसरे वो स्ट्रेंथ की वजह से वापस आते हैं जब वो रियलाइज़ करते हैं कि आप स्ट्रांग हैं। सेकंड थर्ड चीज़ जो है वो है कॉन्फिडेंस, और कॉन्फिडेंस आता है प्रैक्टिस से। कॉन्फिडेंस विदाउट प्रैक्टिस आ ही नहीं सकता। आप जब पहली बार No Contact Rule पे अमल करेंगे तो मे बी आपके अंदर उतना कॉन्फिडेंस नहीं होगा, क्योंकि आपको नहीं पता कि ये वर्क करेगा या नहीं करेगा। तो आपने मुझ जैसे या किसी और की वीडियो देखी या कोई बुक पढ़ी और आपको आपने ये चीज़ सीखी और आपको लगा कि इस पर अमल करना चाहिए, लेकिन क्योंकि आपने खुद नहीं प्रैक्टिस की तो आपको पता नहीं। लेकिन मैं आपको कहूँगा कि एक बार प्रैक्टिस ज़रूर करें इस चीज़ को, चिपके मत रहें लोगों को, स्टैंड लें। जब आप इसको एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे ना इस चीज़ को, जब इस डर से एक बार निकल जाएंगे तो फिर आप बहुत स्ट्रांग हो जाएंगे। फिर आपसे कोई इंसान खेल नहीं सकता इस दुनिया में, क्योंकि लोग लोगों के पास सबसे बड़ा हथियार क्या होता है आपको डराने के लिए कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। फॉर एग्जाम्पल, आपको लगता है कि आपका बॉस आपको बचा लेगा बुरे टाइम पे, जब जॉब पे आपका बुरा टाइम आएगा, लेकिन आपका बॉस अगर आपको बोलता है कि मैं तुम्हारे पीछे नहीं खड़ा, मैं तुम्हारे साथ नहीं हूँ, ये सबसे बड़ा डर तुम्हारे दिमाग में पैदा कर रहा है कि अच्छा मुझे तो जॉब से निकाल दिया जाएगा, मेरा बॉस मेरा साथ नहीं देगा। लेकिन जो सबसे बड़ा लोगों के पास हथियार है आपको डराने के लिए वो यही है। और मैं ये कहूँगा कि इस हथियार से मत डरें, ठीक है। इसी तरह रिलेशनशिप में No Contact Rule पे अमल करें। जब कोई आपको छोड़ना चाहता हो तो उसको जाने दें। जब वो जाएगा तब वो रियलाइज़ करेगा कि यार ये डिफरेंट था, ये स्ट्रॉन्ग था। और जब आपके पास कॉन्फिडेंस होगा, आपको पता होगा कि ये वर्क करता है, you know, पहली बार तो आपको छलांग लगानी पड़ेगी समंदर में, आ, फिर आपको पता चलेगा कि ये वर्क करता है या नहीं। ये अच्छा वर्क इसलिए करता है because ये फेयर उनके दिमाग में डालता है, ये आपको स्ट्रॉन्ग शो करता है, और स्पेशली वुमेन के ऊपर बहुत अच्छा वर्क करता है, क्योंकि वुमेन आपको रिलेशनशिप में बहुत वीक समझ रही होती है। स्पेशली अगर आप बहुत लवी डवी थे तो उनको लगता है यार ये तो चिपकू है, ये तो मेरे बगैर रह नहीं पाएगा, तो ये अपने फैसले क्या लेगा ज़िंदगी में जो मेरे ऊपर डिपेंडेंट है। तो वो इसलिए आपको छोड़ देती है, क्योंकि वुमेंस इमोशन ज़्यादा फील करती हैं as compare to man. Psychologically बता रहा हूँ, साइंस के थ्रू। हाँ, तो इसलिए no contact rule is so essential. No contact rule आपके um, आपके रिलेशनशिप को एक नई ज़िंदगी मुझे लगता है देता है। एक डेड रिलेशनशिप को नई ज़िंदगी दे सकता है No Contact Rule, क्योंकि स्पेस में ही लोग आपको मिस करते हैं। ये सिंपल लॉजिक है। जब स्पेस देते हैं तो उनको नेगेटिव यादें मिटती हैं, अच्छी यादें आती हैं, तो उनको याद आता है कि फ़लाँ रेस्टोरेंट हम गए थे, वहाँ गए थे, ये वो, तो फिर आपको दोबारा कांटेक्ट करते हैं और उनका दिल करता है कि दोबारा से अब वो भी हैप्पी फील करें और उनको वैलिडेशन मिले। So that's it for today. If you have any questions, you can ask me on Instagram. The link is in descriptions. And um, that's it for today. Have a good day. Life is beautiful.